साध संगत जी, प्यार से कहना Dhan nirankar ji. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल पर जिसका नाम है Anmol Saakhiyan. साध संगत जी, आज की साखी हमें गुजरात से महापुरुषों ने भेजी है। दासी ने जब ये साखी पढ़ी तो लगा कि ये साखी आप सभी के साथ शेयर करनी चाहिए। तो चलिए आज की साखी सुनते हैं। साध संगत जी, रात दस बजे का समय होगा। अचानक मुझे एलर्जी हो गई। घर पर दवाई भी नहीं थी और उस समय मेरे अलावा घर पर कोई भी नहीं था। घर के सभी सदस्य किसी दूसरे शहर में गए हुए थे। ड्राइवर भी अपने घर जा चुका था। बाहर हल्की बारिश की बूंदें सावन के महीने के कारण बरस रही थी। दवाई की दुकान ज़्यादा दूर नहीं थी, वहाँ पर पैदल भी जाया जा सकता था, लेकिन बारिश की वजह से मैंने रिक्शा लेना ठीक समझा। साध संगत जी, बगल में एक राम मंदिर बन रहा था। एक रिक्शा वाला वहाँ पर भगवान से प्रार्थना कर रहा था। मैंने उससे पूछा कि भैया, दवा की दुकान तक चलोगे? रिक्शे वाले ने सहमति में सिर हिलाया और मैं रिक्शा में जाकर बैठ गई। रिक्शा वाला काफ़ी बीमार लग रहा था, उसकी आंखों में आंसू भी थे। मैंने पूछा कि भैया क्या हुआ, तुम रो क्यों रहे हो और तुम्हारी तबीयत भी ठीक नहीं लग रही। रिक्शे वाले ने बताया कि बारिश की वजह से तीन दिन से सवारी नहीं मिली और वो भूखा है, बदन दर्द भी कर रहा है। अभी भगवान से प्रार्थना कर रहा था कि आज मुझे भोजन दे दो, मेरे रिक्शे के लिए सवारी भेज दो। मैं बिना कुछ बोले रिक्शा रुकवा कर दवा की दुकान पर चली गई। वहाँ खड़े खड़े सोच रही थी कि कहीं ईश्वर ने तो मुझे इसकी मदद के लिए नहीं भेजा, क्योंकि अगर यही एलर्जी आधे घंटे पहले होती तो मैं ड्राइवर से दवा मंगवा लेती। रात को बाहर निकलने की मुझे कोई ज़रूरत भी नहीं थी और अगर बारिश ना होती तो मैं रिक्शे में भी ना बैठती। मन ही मन मैंने ईश्वर को, इस निरंकार दातार को याद किया और पूछ ही लिया ईश्वर से कि हे निरंकार दातार, मुझे बताइए, क्या आपने रिक्शे वाले की मदद के लिए मुझे भेजा है? मेरे मन में जवाब मिला मुझे कि हाँ। मैंने इस दातार को, निरंकार को धन्यवाद दिया। अपनी दवाई के साथ साथ रिक्शे वाले के लिए भी दवाई ले ली और पास में ही एक हलवाई की दुकान थी, वहाँ से छोले भटूरे पैक करवाए और रिक्शे पर आकर बैठ गई। जिस मंदिर के पास से रिक्शा लिया था वहीं पहुंचने पर मैंने रिक्शे वाले को रिक्शा रोकने को कहा। साध संगत जी, रिक्शे वाले के हाथ में तीस रुपए दिए और गरम छोले भटूरे का पैकेट और दवाई देकर मैंने कहा कि भैया, खाना खाकर यह दवाई खा लेना।
दवाई की दो गोलियां हैं, एक गोली अब खाने के बाद खा लेना और एक कल सुबह नाश्ते के बाद, उसके बाद मुझे आकर फिर दिखा जाना। रोते हुए रिक्शे वाले ने कहा कि मैंने तो ईश्वर से रोटी मांगी थी, मगर भगवान ने तो मुझे छोले भटूरे दे दिए। ना जाने कितने महीने से मेरी छोले भटूरे खाने की इच्छा थी और आज ईश्वर ने मेरी प्रार्थना सुन ली। ईश्वर ने मेरी मदद के लिए आपको भेज ही दिया। कई बातें वो रिक्शा वाला बोलता रहा और मैं स्तब्ध होकर सारी बातें सुनती रही। साध संगत जी, घर आकर मैंने सोचा कि उस हलवाई की दुकान में बहुत सारी चीज़ें थी, मैं कुछ भी ले सकती थी, समोसा, कचौरी या खाने की थाली, पर मैंने छोले भटूरे ही क्यों लिए? क्या सच में ईश्वर ने मुझे रात को अपने भक्त की मदद के लिए ही भेजा था? साध संगत जी, हम जब किसी की मदद करने सही समय पर पहुंचते हैं तो इसका मतलब ये होता है कि उस व्यक्ति की प्रार्थना को ईश्वर ने सुन लिया है और ईश्वर ने, इस निरंकार दातार ने हमें अपना प्रतिनिधि बनाकर उस इंसान की मदद के लिए भेजा है। इसीलिए कहते हैं कि अचानक आए परोपकार, दान और मदद के मौके को हमें गंवाना नहीं चाहिए। क्या पता ईश्वर ने हमें मौका दिया हो अपना प्रतिनिधि बनाकर कि हम किसी के कुछ काम आ सकें। इसीलिए जितना भी हो सके हमें दूसरों की मदद करनी चाहिए। साध संगत जी, अगर साखी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। साध संगत जी प्यार से कहना, Dhan nirankari ji.